बेकु सराय में दर्दनाख हाथसे में बाढ़ पेड़ि दो पशुपालक युवकों की मौत हो गई घटना रिफाइनरी थाना शेत्र के हर पुर धाला एनेचे का तिस्की है जिसके बाद मौके पर पहुँचकर रिफाइनरी थानी की पुलिस ने शब को कबजे में लेकर पोस्ट मॉटम के लिए भेज दिया है परिजनों का रोरो कर बुरा हाल है दोनों बाढ़ पीड़ित पशुपालक अपने पशुबांद कर सड़क किनारे सोई हुए थे तबी दोनों ट्रक की चपेट में आ गए और घटना सलफरी उनकी मौत हो गई समस्तिपूर के उजियारपूर धाना श्वेत्र के लखनीपूर महिशपटी पंचायत में दो सगे भाईयों में खूनी संघश हो गया दो सगे भाईयों के बीच हुई मारपीच में करीब दो दरजन लोग बुरी तरह जखमी हो गए आनन फानन में स्थानिय लोग घायलों को प्रात्मिक स्वास्तिक केंद्र उजियारपूर ले गए जहां से प्रात्मिक स्वास्तिक केंद्र में तैनात कर्मियों ने बिना किसे प्रात्मिक उप्चार के सभी घायलों को समस्तिपूर सदर अस्पताल रेफर कर दिया गायलों के अस्पताल पहुँचते ही चारों तरफ चीक पुकार मच गई फिलहाल सभी गायलों का अस्पताल में लाद चल रहा है और पाँच की हालत गंभीर बताई जा रही है घटना की सूचना मिलते ही उजियारपुर पुलिस घटना स्थल पर पहुँच कर मामले की चानवीन में चुट गई है एक तरफ जहां दर्दनाख हाथ से हुए हैं तो दूसरी ओर पुलिस को चापे मारी के दौरान सफलता हाथ लगी है पुलिस ने शुराब माफियाओं की बड़ी खे पकड़ी है कदम कुआ थाना और मद्यनिशेद विभाग की टीम ने सयोगत कारवाई करते हुए साथ लाग चौनसट हजार रुपेओं और दो बोतल शुराब के साथ तसकरों को धर दबोचा है दरसल पुलिस को गुपत सूचना मिली थी कि कुछ तसकर एक जगा एक खटा हुए है तब ही पुलिस ने कारवाई करते हुए इन लोगों को गिरफतार कर लिया और उनके साथियों की तलाश में चापे मारी की जा रही है ब्यूर रिपोर्ट पंजाब केसरी टीवी